नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस चैनल पर। फ्रेंड्स, आज मैं मेरा मनी प्लांट को कैसे ग्रो किया है और इसका ग्रोथ कितना तेज़ से हुआ है और कितना खूबसूरत लगेगा इस तरह के ग्रोथ देखने के लिए, जो काम मैं करती हूँ वही बातें आप लोग के साथ शेयर करना चाहती हूँ। देखिए, मनी प्लांट्स बहुत सारे वेराइटी में आता है, जैसे कि गोल्डन पोथस हो या मार्बल क्वीन पोथस हो या ये है मार्बल क्वीन पोथस और ये और एक है एंजियो पोथस। इसको मैंने पानी में उगाया है। पानी में अच्छे से वो ग्रोथ हो जाएगा। उसके बाद मिट्टी पर आप लोग लगाकर इसको घना भी कर सकते हैं। एक लीफ से प्रोपागेट बहुत इजी से हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, एक चुटकी मैं इसमें मेरा मनी प्लांट पर मैं स्प्रे करती हूँ। कम से कम टेन डेज़ में एक बार तो ज़रूर करती हूँ। इसके बाद इसका ग्रोथ देखिए कितना अच्छा लग रहा है मेरे छोटे छोटे कंटेनर में मनी प्लांट्स। ये डाइल्यूट इजी से हो जाता है। इसको पहले मैंने अच्छे से डाइल्यूट करके वन लीटर पानी में मैंने सारे पौधे पर इसको आप डाल सकते हैं। इसको डालने से, स्प्रे करने से मिलीबग्स वगैरह का भी खतरा नहीं रहेगा और प्लांट्स का ग्रोथ बहुत अच्छे से होगा। ये है हमारा kitchen से निकला हुआ चीज़, जो कि हमारा खाने वाला सोडा, मीठा सोडा, जिसको हम लोग, ये है खाने वाला सोडा, बेकिंग सोडा है फ्रेंड्स, बेकिंग पाउडर नहीं है। इसको महीने में कम से कम तीन बार टेन डेज़ के अंतराल में हो या फिफ्टीन डेज़ के अंतराल में, मिट्टी पर नहीं देंगे, सिर्फ पत्तों पर स्प्रे करेंगे। इसको इस जो स्प्रे स्प्रे को आप हर किसी प्लांट्स पर भी स्प्रे कर सकते हैं। इसको स्प्रे करने से मिलीबग्स का या कोई भी स्पाइडर माइट का खतरा नहीं रहेगा। सारे प्लांट्स बहुत अच्छे से ग्रो करेंगे। और मनी प्लांट्स पर तो ये रामबाण उपाय है। मैं तो यही काम करती हूँ, kitchen से जो अवेलेबल होता है इसको मैं प्लांट्स के ऊपर काम करती हूँ। देखिए इस तरह से एक पत्ते के कटिंग अगर मिल जाएगा तो हम एक प्लांट्स बना सकेंगे, क्योंकि हर नोड एरिया में उसका रूट है। एक एक पत्ते को अगर आप लोग वेल ड्रेन सॉइल में लगाएंगे तो वो भी बहुत अच्छे से एक बहुत बढ़िया जो हैंगिंग पॉट बन जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, मैं जो काम करती हूँ मेरे प्लांट्स के साथ, मैं वही बातें आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। इसको ज़्यादा कुछ खाद वगैरह देना का देने का ज़रूरत नहीं है। अब तो मही अब तो बारिश का सीज़न आ गया है, इसको कम से कम एक बारिश में मैं भिगाती हूँ। अगर सारे प्लांट्स को मैं एक बारिश या दो बारिश में रखती हूँ और उसके बाद मैं घर के अंदर लेकर आ जाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से अगर आप लोग सिर्फ पानी से भी उगाएंगे और ये प्लांट्स तो बहुत कॉस्टली मिलता है। जो गोल्डन वाला पोथस है, इसको नर्सरी से ख़रीदने के लिए जाएंगे तो यही वाला कंटेनर को 250 से कम नहीं लेगा और इतना घना भी नहीं हो सकेगा। देखिए फ्रेंड्स, ये जो कंटेनर में देख रहे हैं हैंगिंग पॉट में, ये मार्बल क्वीन पोथस है और कितने अच्छे तरह से ग्रो कर रहा है। लेकिन ये विंडो के बाहर था, इसीलिए इसका लीव्स जल गया है। जो भीषण गर्मी हुआ था इसीलिए उसका लीव्स थोड़ा बर्न हो गया है। मैं उसको निकाल लूँगी और स्प्रे कर कर के उसको बहुत अच्छे से ग्रो करूँगी। फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर अगर आपको जानकारी अच्छा लगा तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।